Hello everyone, welcome back to my channel Divinity Tarot 6 where truth exposes darkness. तो आज का जो टॉपिक है गाइस वो है कि क्या क्या अपॉर्चुनिटीज आपके ज़िंदगी में आने वाले हैं, क्या क्या लाभदायक सिचुएशन आपके ज़िंदगी में एंटर करने वाला है, who is entering in your life and what is entering in your life, ठीक है, who is approaching your life and what is approaching your life, ठीक है। सो डेफिनेटली ये हम देखेंगे विद द कैंडल वैक्स। आप जानते ही हो मेरा कैंडल वैक्स रीडिंग्स काफ़ी ज़्यादा यूनिक होते हैं and definitely I just give the clues. This is a timeless prediction, gender neutral reading, male female सभी लोगों के लिए है। और इस तरह का रीडिंग्स को देखने के लिए और sand readings, coffee cup readings, rose petal readings as well as tarot predictions देखने के लिए ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपने नहीं किया है। And thank you for the wonderful comments that you are giving me every day. Alright, so please like कर दीजिएगा, कमेंट सेक्शन पे ज़रूर लिखिएगा कि आपको कैसा लगा एंड लिखिएगा कि thank you universe, I am grateful to you for everything. Okay, ताकि यूनिवर्स की तरफ से आपको सारी खुशियाँ और सारे जो चीज़ आपके मनोकामना जो है वो पूरी तरह से फुलफिल हो। Now as per the things that I wanted to share it to you, my channel is a selfless channel. This channel does not get involved in any type of personal paid tarot predictions as well as selling of bracelets or any type of commercial products and services in the first channel, that is spirituality. And you can also subscribe my second channel which is a blog channel. अगर आप चाहते हो तो आप उसको सब्सक्राइब कर सकते हो। This is a selfless channel and definitely please support it ताकि मेरा जो गाइडेंस है वो सब तक पहुंच पाए। So let's see, let's find out guys. This is a general prediction, तो हो सकता है कि रेजोनेट करे, हो सकता है कि कुछ इन्फॉर्मेशन ना करे, तो जो कर रहा होगा प्लीज़ ले लेना, बाकी को जाने देना। Okay, alright. So universe, spirit guides and angels, please guide me the right direction कि मेरे जो व्यूअर्स हैं उनकी ज़िंदगी में क्या आने वाले हैं। Wow, flame is increasing guys. Okay, जिस तरह से मुझे लग रहा है कि आपका आपका जो करंट सिचुएशन है ना, कुछ लोग बहुत ही ज़्यादा चिंतित हो कि कुछ दरवाजे जो है ना हो सकता है कि आपके लिए बंद हो चुके हो। कुछ लोगों को लग रहा है या सही में आप लोग ब्लॉक्ड सिचुएशन पे हो, नो कांटेक्ट जोन पे हो, कोई आ, मतलब आप अपने जो दिल की जो फीलिंग्स है ना वो किसी के साथ शेयर नहीं कर पा रहे हो। तो यहाँ पे मुझे जिस तरह से महसूस हो रहा है, यहाँ पे एक लेडी दिखाई दे रही है। मुझे लग रहा है आपके मॉम हो सकते हैं, कोई फेमिनिन फिगर हो सकता है जो आपके लाइफ में, ठीक है, आपके ज़िंदगी में काफ़ी ज़्यादा अहमियत है उनका। मुझे जिस तरह से यहाँ पे फीलिंग्स हो रहा है, बहुत ही पॉजिटिव फीलिंग हो रहा है। इस तरह से वाइब्रेशन काफ़ी ज़्यादा मिल रहा है कि आपके ज़िंदगी में जो आप डिज़र्व करते हो ना, ठीक है, जि, जिसका आप लायक हो, तो डेफिनेटली वो पर्सन आपकी ज़िंदगी में आएंगे। Three number, six number, As well as seven number is very important. यहाँ पे एक पेड़ जैसा यहाँ पे बनते हुए दिखाई दे रहा है। सो पेड़ मतलब क्या है? रूट, डीप रूट कनेक्शन, ठीक है। सो डेफिनेटली वो आ रहा है आपके ज़िंदगी में। सो, क्या है? फाउंडेशन है, कंस्ट्रक्शन है। कुछ लोग अपने ज़िंदगी से जिस तरह से नया साल में या हो सकता है कि जब भी फेस्टिवल्स आते हैं ना, तो हम क्या करते हैं, हमारे घर से जितना भी पुराने क्लटर है, मतलब गंदगी है, बाहर निकाल देते हैं ताकि हमारे ज़िंदगी में फ्रेश एनर्जी आए, ठीक है। वो हर एक कल्चर में होता है, हर एक मज़हब में होता है कि हम अपना घर को बहुत अच्छे से साफ सफाई करते हैं। तो आपकी भी ज़िंदगी में कुछ इस तरह से कुछ बैगेजेस है, पास्ट बैगेजेस है, जहाँ पे आप स्टक हो और उसको निकालने की ज़रूरत है। जब आप इस रीडिंग को देख रहे होंगे, maybe it will be around twelve o'clock और थ्री ओ क्लॉक, ये हो सकता है, ठीक है। कुछ लोगों के लिए मुझे इस तरह से लग रहा है आपके साइन हो सकता है पाइसिस हो, स्कॉर्पियो हो, अनुराधा नक्षत्र हो सकता है किसी किसी का। आप लोग बहुत ही ज़्यादा डिवोटेड हो, स्पिरिचुअल हो, बहुत ज़्यादा आप हो सकता है कि आप अपना मज़हब का जो मेन बुक है, जिस तरह से हिंदूज का है गीता, मुसलमान का है Quran, okay for Christians it is Bible. So definitely हो सकता हो सकता है कि उस तरह के बुक्स आप लोग बहुत ज़्यादा पढ़ते हो या सुनते हो, ठीक है। डेफिनेटली उससे आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा सीख मिलता है। एंड डेफिनेटली अगर नहीं है इस तरह से तो आप अपने जो है ना कि आप विश्वास रखते हो इस यूनिवर्स में, नेचर पे, कुदरत पे, कि कुदरत डेफिनेटली एक दिन करिश्मा और रंग ज़रूर लाएंगे। आपकी ज़िंदगी में रंग डेफिनेटली होगा। अगर आपका ज़िंदगी जो है वो पूरी तरह से ब्लैक एंड वाइट हो रहा है, किसी की वजह से आप डिप्रेस्ड हो या स्ट्रेस्ड हो, हो सकता है कि आपके काम के बर्डन भी बहुत ज़्यादा हो, ठीक है, तो उस चीज़ से आप उभर पाओगे। यहाँ पे एक टियारा जिस तरह से बनते हुए दिखाई दे रहा है, सो बहुत अच्छा चांसेस बनते हैं कि आपका मैरिज फिक्स होने का। यहाँ पे एल लेटर है, यहाँ पे वी लेटर है, आई लेटर है, इलेवन इलेवन बार बार यहाँ पे मुझे दिखाई दे रहा है। Three six seven and eleven eleven are very important. हो सकता है कि ये सारे नंबर्स काफ़ी ज़्यादा आपके लाइफ में सिग्निफिकेंट हो। हो सकता है कि आप किसी को मिलो या मिल चुके हो या आपके डेट ऑफ बर्थ रिलेटेड हो कुछ। बाद में ना हम थोड़ा सा पेंडुलम में भी देख लेंगे कि कब तक आपके लाइफ ज़िंदगी में खुशखबरी आते रहेंगे, ठीक है। ऑल राइट, तो जिस तरह से मुझे यहाँ पे बिल्कुल महसूस हो रहा है, एक दिखाई दे रहा है कुछ लोग ना, मुझे लग रहा है सिटी टू विलेज या विलेज टू सिटी ट्रांसफ़र होंगे। कुछ लोग बहुत ही दूर रहते हो अपने घर से, तो हो सकता है कि आप लोग रीलोकेट करो, आप लोग अपने घर के फैमिली मेम्बर्स के साथ आपका रीयूनियन हो रहा है, फ्रेंड्स के साथ हो रहा है। यहाँ पे एक कान की बाली या झुमका जिस जिस तरह से बन रहा है, हो सकता है कि आप लोग पहने, मतलब if you are female you love wearing this type of earrings, या हो सकता है इयरिंग्स एक आर्टिस्ट मतलब it's a job to design means designer का जॉब होता है डेफिनेटली। हो सकता है इस डिज़ाइनिंग जॉब में आप जाओ, ठीक है, कुछ आप लोग अपना डेफिनेटली खोलने की कोशिश करो, you start to open a business of your own, इस तरह से हो सकता है। मतलब आइडियाज़ आपके पास काफ़ी ज़्यादा क्रिएटिव आ सकता है। कुछ आप लोग एक्स्ट्रा ट्रेनिंग ले सकते हो डेवलपमेंट के लिए, ठीक है, यहाँ पे दिख रहा है मुझे गाइडेंस आपको पूरी तरह से मिलेगा। यहाँ पे अल्फ़ा साइन बनते हुए दिखाई दे रहा है, अल्फ़ा यहाँ पे पूरी तरह से बन रहा है and no one can deny that that this is a sign of an alpha. Alpha का मतलब आपको पता है कितना ज़्यादा वो सिग्निफिकेंट है। अल्फ़ा मतलब आपके अंदर जो ताकत होगा ना, जो you will become a charismatic person definitely. आपके अंदर जो स्किल्स है, स्टेमिना है, कॉन्फिडेंस है, एबिलिटीज़ है, क्रिएटिव पर्सनैलिटी हो आप, अब आगे बढ़ोगे और दुनिया आपको देखेंगे और तब आपकी ज़िंदगी में positive energy, positive person, positive चीज़ें आने से कोई नहीं रोक सकते, ठीक है। कुछ लोग यहाँ पे एक्वेरियस, जेमिनी, लीब्रा में से हो। कुछ लोग यहाँ पे मुझे लग रहा है जब आप इस रीडिंग को देख रहे होंगे ना तो थोड़ा सा स्माइल आप कर रहे होंगे कि एटलीस्ट आपको रिलीफ मिलेगा सारे टेंशन से। ओके, तो यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि किसी का घर का हो सकता है कि आप लोग छत में जाके रीडिंग देख रहे होंगे या सेकेंड फ्लोर पे हो रहे होगा रीडिंग, या जब आप इस रीडिंग को देख रहे होंगे तब अच्छा आप लोग के घर के आसपास या हो सकता है एलिफेंट्स का स्टैचू है या एलिफेंट का कुछ स्कल्पचर या मूर्ति बना हुआ है, इस तरह से हो सकता है। या elephant is always related to Ganesh ji, हो सकता है कुछ रिलेटेड हो उससे। दूसरा चीज़ जो मुझे लग रहा है आपके साथ फेयर एंड ऑनेस्टी के साथ डीलिंग्स करेगा और आप बिल्कुल भी छोटे चीज़ में सेटिस्फाइड नहीं होने वाले। जो पहले आप हुआ करते थे कि छोटा चीज़ में ही आप सेटिस्फाइड हुआ करते थे, बट आप छोटे में से आप सेटल नहीं करना चाहोगे। आपको चाहिए होगा बहुत बड़ा, बिग एंड मैग्निफिशिएंट, बहुत ही बड़ा मिरेकल्स जो होगा आपके साथ, ये इसलिए होगा क्योंकि आपके बहुत बड़े पॉजिटिव थिंकिंग के वजह से होगा। ओके, यहाँ पे आवर ग्लास आ रहा है, मतलब समय थोड़ा सा आपको देना पड़ेगा, ठीक है। अगर आपके सिचुएशन आपको लग रहा है कि अप एंड डाउन बहुत ज़्यादा हो रहा है, फ्लक्चुएशंस हो रहा है आपके करियर में, अच्छा जब आप, मैं इस रीडिंग को दे रही हूँ, मैं एक बात आपको बताना चाहती हूँ, जब भी मैं इस तरह का रीडिंग्स करती हूँ मैं करियर भी थोड़ा थोड़ा बताती हूँ, तो आप लोग प्लीज़ उसको सुना कीजिए, ठीक है। यहाँ पे भी सिर्फ मैं पर्सनल रीडिंग या लव रिलेशनशिप मैरिज ही नहीं कर रही हूँ, कुछ और भी क्लूज आ रहा है तो मैं आपके बारे में भी तो बोल रही हूँ, आप प्लीज़ उसको सुना कीजिएगा। ओके, मुझे लग रहा है कि यहाँ पे जो है ना, जिस तरह से मुझे लग रहा है कि टू सोल्स, ओके, यहाँ पे you are मतलब hundred percent you are similar, ठीक है। जो भी आपके वाइब्रेशंस है उनके अंदर वो रिफ्लेक्ट हो जाता है। आपके ट्विन फ्लेम जो है ना, आपके डिवाइन काउंटर पार्ट या आपके सोलमेट जो है, ऑफ कोर्स।
आप जिस तरह से सोचते हो, जिस पैटर्न में आप थिंकिंग करते हो ना, उस पैटर्न में वो भी थिंकिंग करते हैं। So please try to think very much positive ताकि उनके अंदर भी पॉजिटिव वाइब्रेशंस भी हो। यहाँ पे छतरी दिख रहा है और उसके नीचे कुछ इस तरह से दिख रहा है। So umbrella protection is coming for you वो भी नेचर से, ठीक है? यहाँ पे एक शूज़ यहाँ पे अम्ब्रेला शूज़ हो सकता है कि आप सपने में देख रहे हो। शूज़ अगर आप सपने में देख रहे हो, इसका मतलब है धन लाभ आपका हो सकता है। या शूज़ यहाँ पे अगर आ रहा है so it means abundance luck okay in case of financial gain मतलब यहाँ पे आपका प्राप्ति हो रहा है ओके दूसरा जो चीज़ मुझे यहाँ पे नज़र में आ रहा है कि स्लो आपकी ज़िंदगी में जब भी कुछ चीज़ आया है, बहुत ही धीरे धीरे से आया है बट लॉन्ग लास्टिंग हुआ है। कुछ लोग अपने लाइफ में काफ़ी ज़्यादा जल्दी जल्दी जो सक्सेस कर लेते हैं, उनका सक्सेस लॉन्ग लास्टिंग तक नहीं चलता। देखना जो भी पर्सन धीरे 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 जाते हैं, उनका सक्सेस बहुत अच्छा रहता है। यहाँ पे कोई आपके साथ मीटिंग करने वाले हैं रिलेटेड टू पर्सनल मीटिंग ये डेफिनेटली हो सकता है। किसी के साथ न्यू कनेक्शन आपका बिल्ड होगा फ्रेंडशिप से स्टार्ट होगा। ऑनलाइन हो सकता है इंटरनेट हो सकता है बाई म्यूचुअल इन ऑफ़िस हो सकता है बट अभी फ़िलहाल मुझे दिख रहा है there is a long distance gap आधा तो आप लोग फेस टू फेस मतलब बात नहीं कर रहे हो अभी, या आप ऑलरेडी इनको जानते हो या नहीं जानते हो, काफ़ी दूर है आपसे। Okay Leo Taurus Aquarius Scorpio एक वर्ल्ड का मुझे दिख रहा है। ये पर्सन जो है ना, जब भी आपसे मिलेंगे, उनको लगेगा और आपको भी लगेगा कि किनको पहले आप पहले से ही जानते हो। Okay so I do find मुझे लग रहा है कि वो हो सकता है कि आपको कुछ फ्लावर्स गिफ्ट करें। Maybe bunch of roses in white and something like that जिस वक्त आप इस रीडिंग को देख रहे होंगे maybe you're wearing white okay और you're wearing grey colour या हो सकता है आपके प्लीटेड अगर आप फीमेल हो तो कुछ प्लीटेड स्कर्ट या ड्रेस आप पहन रहे हो, उस तरह से मुझे दिख रहा है। या अगर आप मेल हो तो लाइट ब्लू कलर या मैजेंटा कलर हो सकता है या beige colour B I G beige colour उस तरह का हो सकता है। मुझे लग रहा है कुछ लोग यहाँ पे, मुझे ना पता नहीं क्यों दिख रहा है यहाँ पे ना। यस I can feel यहाँ पे जिस तरह से अरेंजमेंट यहाँ पे बन रहा है, कुछ शादी का मंडप में जिस तरह से मंडप बनता है, सजता है, उस तरह से मुझे दिख रहा है। सो ऑफ़ कोर्स यहाँ पे खुशियाँ ही खुशियाँ आपके जीवन में, ज़िंदगी में ऑफ़ कोर्स आने वाला है, लेकिन आपके थिंकिंग के वजह से ना वो डिले होता है। मैं आपको बार बार बताती हूँ, आप नेगेटिव थिंकिंग करते हो ना और ये डिले हो जाता है, क्योंकि आप विश्वास नहीं करते हो। If you start to believing it ना यू will see that चीज़ जो है ना बहुत ज़्यादा फास्ट फास्ट आता है। कुछ लोग मुझे लग रहा है कंप्यूटर के सामने बैठे हो, लैपटॉप के सामने, या आप अपने कुछ इम्पोर्टेंट काम कर रहे थे लेकिन फिर भी आपने इस रीडिंग को देखा। अभी मुझे चैनलाइज हुआ, आपके जस्ट बगल में ही एक टेबल लैंप है जो स्क्वायर शेप हो सकता है। ओके, या लैंप इस चीज़ का प्रतीक है कि अंधेरे में भी, ठीक है, आपको रोशनी की ज़रूरत है जो आपको गाइडेंस डेफिनेटली मिलेगा। कुछ लोग यहाँ पे जो है ना हर्मिट स्टेज पे हो आप लोग, बिल्कुल अकेले, बट इसी में ही आप लोग बहुत ज़्यादा सीख रहे हो, लर्निंग कर रहे हो, डिस्कवरी कर रहे हो, अपने आप खुद को जान रहे हो। आपने पहले शायद दूसरों के नज़र से देखा होगा अपने आप को, बट अभी आप खुद जान रहे हो और अपना अहमियत जो है ना आप समझ रहे हो। And you are growing day by day, दिन के दिन आप लोग सक्सेसफुल होते जाओगे, पर्सनल लाइफ में भी, प्रोफेशनल लाइफ में भी, फाइनेंशियल लाइफ में भी। कुछ लोग डेफिनेटली यहाँ पे इन्वेस्टमेंट्स करने वाले हैं जिनको बहुत ही अच्छा सा लाभ होगा, ठीक है। यहाँ पे बार बार मुझे क्रॉस साइन दिख रहा है, प्लस। सो हो सकता है कि प्लस देखो दो तरह से होता है, एक तो एक मेडिकल फील्ड को भी रिप्रेजेंट किया जाता है, रेड क्रॉस सोसाइटी भी है, कुछ हो सकता है कि आप लोग दान या लोगों को मदद कर रहे हो, आप लोग उस तरह का रेस्क्यू मैनेजमेंट में जा रहे हो, या आजकल लोग पढ़ते हैं जिस तरह से ना कि इमरजेंसी प्रोसीजर्स को हैंडल कैसे किया जाता है, फॉर एग्जांपल फ्लाइट में, या जब भी नेचुरल कोई कैलामिटीज़ आता है, फॉर एग्जांपल बाढ़ आ जाता है, भूकंप होता है, कुछ इस तरह से होता है कि लोगों को किस तरह से रिलीफ करे, उस तरह प्रोग्राम्स में जा सकते हो। मे बी ट्रेनिंग कैंप्स हो सकता है आपका, या इस तरह से भी हो सकता है कोई आपकी ज़िंदगी में हीलिंग आ रहा है, ठीक है, और उसी हीलिंग के वजह से आप क्या करोगे, आपके पास्ट जो चीज़ था वो आप दूर कर दोगे। स्टक जो थे आप यहाँ पे दिख रहा है मुझे, आप स्टक बिल्कुल नहीं रहोगे। यहाँ पे एक्वेरियस सिंबल आ रहा है, आप आपका हाथ इस तरह से हो सकता है, ठीक है, इस तरह से थोड़ा सा बेंड होके, ओके, मुझे दिख रहा है यहाँ पे, ओके। दूसरा चीज़ जो मुझे दिख रहा है, आपके फैमिली से काफ़ी ज़्यादा प्रेशराइज कर रहा है कुछ लोगों के लिए कि आप लोग शादी कर ले या सेटल हो जाए, या अगर आपका फर्स्ट मैरिज या सेकंड या थर्ड हो जो भी है, ठीक है, बट आप आपको चाहिए एक्चुअली बड़ा, ठीक है, and you are waiting for that opportunity, तो वो डेफिनेटली आपके लाइफ में आएगा। यहाँ पे सैटर्न बहुत ज़्यादा मुझे दिख रहा है, किसी के सिक्स्थ हाउस में हो सकता है सैटर्न, किसी के एट्थ हाउस में हो सकता है सैटर्न, किसी के नाइन्थ हाउस में हो सकता है सैटर्न, ठीक है, या सेवेंथ हाउस में शनि हो सकता है। अगर seventh house is the indicator for partnership भी होता है, seventh house is the indicator for romantic relationship as well as any type of you can say spouse, spouse का घर होता है सेवेंथ हाउस। अगर वहाँ पे शनि बैठा है या शनि का घर है तो थोड़ा बहुत डिले होता है, जितना तक एस्ट्रोलॉजिकल मुझे नॉलेज है, तो इसलिए हो सकता है कि आप थोड़ा सा चार्ट दिखा लेना किसी सर्टिफाइड एस्ट्रोलॉजर से, ओके।
ऑल राइट यहाँ पे मुझे लग रहा है आप लोग बार बार बोलते हो बेबी के लिए वीडियो बना। बेबी के लिए कुछ अलग सा वीडियो नहीं बनता है, वो मेडिकल चीज़ होता है। बट हाँ there is a fertility हो सकता है कि आप लोग बहुत ज़्यादा सेक्सुअल इंटीमेसी के वजह से या फर्टिलिटी का अगर आपका कोई इश्यूज़ है फॉर मेल एंड फीमेल हो सकता है कि आप लोग डॉक्टर के कंसल्टेशन के वजह से आप, आपके जो सारे कॉम्प्लिकेशन हैं प्रॉब्लम है आपके बॉडी में, वो सारे गायब हो जाएगा, ठीक है? And definitely you will get whatever you want ठीक है? ओके, मुझे इस तरह से भी दिख रहा है कि you are getting an association आपको कोई पब्लिक जगह से मतलब कोई पब्लिक इवेंट में आप जा रहे हो वहाँ से इनविटेशंस आ रहा है या कोई मीटिंग्स हो रहा है या कोई फॉर्मल डिस्कशन हो रहा है वो आपको शामिल कर रहे हैं। Maybe you are the head of the team और डेफिनेटली आप मीटिंग कर रहे हो आपके वजह से कंपनी का एक्सपेंशन हो रहा है आपके वजह से आपके फैमिली भी बहुत ज़्यादा खुश होने वाले हैं। आपका तरक्की हो रहा है, इसको देख के वो लोग गर्व महसूस करेंगे, यहाँ पे सन बनते जा रहा है। Okay and definitely you will उस तरह से समझना। आ, वो गाना भी मुझे याद आ रहा है। आ, बदन पे सितारे लपेटे हुए अपने बदन पे आप जस्ट महसूस करो कि you are just wrapped up in stars ठीक है? And then you will get whatever you want of course star of course this is your destined connection and definitely आप आप जब अपने सोलमेट से आप अपने जब रियल एंड एक्चुअल सोलमेट से मिलने वाले हो ना उसी तरह का खुशी आपको आएगा जिस तरह से मैंने आपको बताया कि बदन पे सितारे लपेटे हुए आपको लगेगा कि क्या एहसास है भाई अपने सोलमेट से मिलने का। यहाँ पे कुछ कनेक्शंस ऑफ़ कोर्स यहाँ पे जो कनेक्शंस यहाँ पे बनते जा रहा है मेजर चांसेस है कि आप लोग उनको इंटरनेट या ऑनलाइन पे मिलो मेजर चांसेस है। अरेंज मैरिज मुझे कम दिख रहा है यहाँ पे। मेजर चांसेस है कि आप लोग नेटवर्किंग से ही थ्रू मिलोगे या पब्लिक रिलेशनशिप्स के वजह से हो सकता है पीआर के वजह से हो सकता है या फ्रेंड्स आपके लिए कुछ रिश्ता ला रहे हैं यहाँ पे फ्रेंड्स के फ्रेंड्स हो सकते हैं या आप खुद मीट कर रहे हो, ठीक है ऑनलाइन पे उनके साथ बातचीत कर रहे हो लगातार। यहाँ पे आँसू गिरते हुए नहीं दिख रहा है। अगर आँसू भी गिर रहे हैं आपका तो वो प्लीज़ बंद कर दो क्योंकि आपके लिए खुशखबरी यहाँ पे क्रो बनना तो आपके एंसेस्टर्स का, आपका जो पूर्वज है, ठीक है, वो आपको कुछ कहना चाहते हैं, ध्यान से सुनना कि क्या कहना चाहते हैं वो। हो सकता है कि कुछ दिनों से आपके घर में हो सकता है कौवा आ रहा है, ठीक है। So try to listen and definitely pay attention. अगर आपको कुछ फेदर्स भी दिख रहे हैं, कुछ आ, वो भी दिख रहा है, हाँ यस, बहुत ज़्यादा बर्ड्स जो कभी भी आपके बालकनी में या आपके घर के सामने नहीं आए हैं पर अचानक आना शुरू किए हैं, ठीक है, तो वो भी आप लोग प्लीज़ अटेंशन देना। यहाँ पे बार बार मुझे दिख रहा है जिस तरह से शिव जी एंड पार्वती, ठीक है तो पार्वती जी जो उनका जो एक कनेक्शन है, ठीक है डिवाइन कनेक्शन दिव्य कनेक्शन तो वो हो सकता है आपके साथ आपके पार्टनर को हो। इसलिए ऑन एंड ऑफ़ होता है, समझने में प्रॉब्लम्स होते हैं डिफ़िकल्टीज होते हैं but definitely it will be in union because twin flames are bound to be in union ठीक है। ट्विन फ्लेम कनेक्शन कोई कार्मिक कनेक्शन नहीं होता, वो डेफिनेटली यूनियन के लिए ही ही होता है okay so ending the reading here universe please fulfil all everyone's wishes सबका विशेस फुलफिल करना। ठीक है, इसी के साथ मैं रीडिंग को समाप्त करती हूँ। प्लीज़ आप लोग थोड़ा सा वेट कीजिए। मैं पेंडुलम से थोड़ा सा देख लेती हूँ कि आ, कब तक सब कुछ सही हो जाएगा। थोड़ा सा पेंडुलम देख लेते हैं। Okay just a second guys I am sorry I got the pendulum late क्योंकि वो एक जगह पे पता नहीं कहाँ छुप गया था वो। Okay so universe spirit guides and angels please guide me in the right direction कि मेरे जो व्यूअर्स हैं, उनको कब तक खुशखबरी या पर्सन कोई भी अपॉर्चुनिटी उनके ज़िंदगी में आ सकता है। Sunday and Wednesday November month is there okay Aries and Scorpio month दिखाई दे रहा है। G H I J W X Y Z Wednesday and Sunday possibly. Okay, November and April can be important months. Okay, so this is all about today's reading, guys. I hope you like it, and if you like, please do subscribe, share and do comment in the comment section. Till then, take care of yourself and keep watching Divinity Tarot 6, where truth always exposes darkness and will expose darkness.